कॉस्मेटिक नहीं, आयुर्वेदिक औषधि है।
नमस्कार, हमारे खास कार्यक्रम हल्ला बोल में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं स्मिता। हल्ला बोल जिसमें हम बात करते हैं रोजमर्रा की कुछ ऐसी खबरों की जो होती तो आम लोगों से जुड़ी, लेकिन शासन और प्रशासन तक पहुंचने से पहले ही दम तोड़ देती हैं या फिर उन तमाम आवाजों को कहीं दबा दिया जाता है। ऐसी आम खबरों के लिए हमारा खास कार्यक्रम हल्ला बोल। तो हल्ला बोल में आज हम बात करेंगे दो तस्वीरों की। जी हाँ, जहां पर एक बुजुर्ग महिला जो जिंदा है लेकिन उसे कागजों में मृत घोषित कर दिया है, और दूसरी वो तस्वीर हम आपको दिखाएंगे जहां पर एक मरे हुए व्यक्ति को मनरेगा में मजदूरी दे दी गई है। जी हाँ, किस तरह से सरकारी योजनाओं में अधिकारियों की गड़बड़ी और लापरवाही लगातार देखने को मिलती है। किसी को मृत बताकर योजना से वंचित किया जाता है तो कहीं मृत हितग्राही के नाम पर योजना का लाभ उसे दे दिया जाता है। छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश में ऐसा ही दो मामले सामने आए हैं, जो छत्तीसगढ़ में एक जिंदा बुजुर्ग महिला को पंचायत प्रतिनिधि ने मृत घोषित कर दिया, जिसका पता चलने के बाद महिला ने कलेक्टर से न्याय की गुहार लगाई। उधर दूसरी तस्वीर उत्तर प्रदेश के संतकबीरनगर से सामने आई है, जहां अधिकारियों से मिलीभगत कर ग्राम प्रधान ने मनरेगा योजना में सेंधमारी कर ली। योजना में मृतक और पेंशनधारियों को मनरेगा मजदूर बनाकर फर्जी मास्टर रोल से तैयार किया गया और अब सरकारी धन के गबन की फिराक में जिम्मेदार पूरी तरह से जुट गए हैं। तो किस तरह का ये तंत्र है, इसकी तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं। सबसे पहले पूरा मामला आपको बताते हैं संतकबीरनगर का, जहां पर मनरेगा योजना में सेंधमारी की जा रही है। इस योजना में मृतक और पेंशनधारियों को मनरेगा मजदूर बनाकर फर्जी मास्टर रोल तैयार किया गया और अब सरकारी धन के गबन की फिराक में जिम्मेदार पूरी तरह से जुट गया है। अधिकारियों से मिलीभगत कर ग्राम प्रधान ने मनरेगा योजना में सेंधमारी कर ली। दरअसल ये पूरा मामला हैसर विकास खंड के डेबरी ग्राम पंचायत का है, जहां मनरेगा योजना में फर्जीवाड़ा करते हुए प्रधानमंत्री सड़क पर ही बिना पीडब्ल्यूडी विभाग के एनओसी के ही फर्जी दस्तावेज तैयार करके मनरेगा योजना से कार्य कराते हुए मृतक और पेंशनधारियों को ही मनरेगा मजदूर बनाकर फर्जी भुगतान कराने की फिराक में जिम्मेदार जुट गए हैं। पूरे मामले की शिकायत भारतीय जनता पार्टी के IT cell के मंडल संयोजक प्रदीप गुप्ता ने जिलाधिकारी से करते हुए निष्पक्ष जांच करने की बात की है। और वहीं दूसरा मामला छत्तीसगढ़ से सामने आया। ये दो तस्वीरें आप इस वक्त स्क्रीन पे देख रहे हैं। पहली तस्वीर मुंगेली छत्तीसगढ़ की है और दूसरी संतकबीरनगर उत्तर प्रदेश की है। जरा छत्तीसगढ़ का मामला भी आपको बताता है कि छत्तीसगढ़ के जिम्मेदार व्यक्ति ही, जी हाँ, पंचायत के जिम्मेदार व्यक्ति ही अपनी जिम्मेदारी निभाकर शासन की योजनाओं के पात्र लोगों को फायदा दिलाने के बजाय उन्हीं योजनाओं से वंचित करने से भी बाज नहीं आते हैं। जिंदा लोगों को ही मृत घोषित करने से भी वो चूकते नहीं हैं। सरकार चाहे लाख दावे कर ले बुजुर्गों को ध्यान रखने की, लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और बयां करती है, जहां पंचायत के प्रतिनिधि ही तय करते हैं कि किसको सरकार की योजनाओं का लाभ मिलेगा और किसको नहीं। एक ऐसा ही मामला सामने आया है लोरमी ब्लॉक के ग्राम पंचायत चेचान डी से, जहां पर ग्राम पंचायत के 7 बुजुर्ग जो लोग थे वहां पर बुजुर्ग महिलाओं को प्रशासनिक दस्तावेज और कागजों में मृत घोषित कर दिया गया। जी हाँ, एक नहीं बल्कि 7 ऐसे बुजुर्ग महिलाएं जिन्हें मृत घोषित कर दिया गया है, जिनका जिंदा होने का प्रशासन से वो गुहार लगा लगा कर थक गई हैं और लगातार इस बारे में वो चक्कर काट रही हैं। बताया जा रहा है कि उनकी तरफ से कि साहब मैं तो अभी जिंदा हूं, लेकिन कोई उनकी बात सुनने को तैयार नहीं है। ये पूरा मामला वनांचल आदिवासी क्षेत्र के ग्राम पंचायत चेचान डी का है, जहां से के वृद्ध महिलाओं को सरकार की मूलभूत योजनाओं का लाभ न मिल सके, इसीलिए पूर्व सरपंच के द्वारा पंचायती चुनाव द्वेष के चलते सरकारी रिकॉर्ड में उन्हें मृत बता दिया गया है। जरा भी इन गरीब लाचार महिलाओं के ऊपर सरपंच का दिल नहीं पसीजा और आज आलम यह है कि आज उन वृद्धाओं को अपने ही जिंदा होने का सबूत मांगने के लिए दर बदर भटकने की जरूरत आन पड़ी है और लगातार वो प्रशासन से गुहार लगा रही हैं। तो चलिए अब जरा हमारे सहयोगियों से इस पर बात करते हैं कि आखिर ये दोनों जगहों से कहाँ गलतियां हुई हैं और किसकी गलतियां सामने हैं।
मुंगेली से सबसे पहले हम बात करते हैं, हमारे सहयोगी राहुल यादव हमारे साथ मुंगेली से जुड़ गए, जरा उनसे बात करते हैं। राहुल, छत्तीसगढ़ के मुंगेली की अगर बात की जाए तो यहाँ पर एक नहीं बल्कि 7 जो वृद्ध महिला हैं उन्हें पंचायत प्रतिनिधि ने मृत घोषित कर दिया है और अब वो महिलाएं 2011 से अभी तक अपने जिंदा होने के लिए जो सबूत है वो जिम्मेदारों को दिखा रही हैं, लेकिन कोई मानने को तैयार नहीं कि हाँ जिंदा हैं हम, जिन्दा हूँ मैं।
जी बिल्कुल ही। देखिए, ये जो मामला, पूरा मामला है मुंगेली जिले के लोरमी विकासखंड अंतर्गत ग्राम पंचायत चेचांडी का है, जहां वे ये जो मामला है बेहद संवेदनशील मामला है, जहां जो ये मामला है संवेदनशील मामला है। अगर ये जो महिलाएं वहां शिकायत करने पहुंची है तो कहीं ना कहीं उनको सरकारी योजनाओं का लाभ मिलने से आज भी वो वंचित रह गई हैं और उनका जो जिंदा बुजुर्ग महिलाओं को पंचायत प्रतिनिधि ने मृत घोषित कर दिया है, जिससे सरकारी महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ उनको आज तक मिलना मुश्किल ही लगाया जा सकता है। जी जी।
राहुल, 2011 में प्रधानमंत्री आवास योजना में इनका नाम आया था, इन्हें तब जाकर इस बारे में पता चला है क्योंकि जब सूची का सर्वे हुआ तो प्रधानमंत्री योजना में इनका नाम आया, जिसे पूर्व सरपंच के द्वारा इनके नाम को काट दिया गया था और तब से लेके अभी तक ये महिलाएं संघर्ष में लगी हैं कि उन्हें इन योजनाओं का लाभ मिले, लेकिन ये बोल के उन्हें लाभ नहीं दिया जा रहा है कि आप मृत है।
जी जी जी
सवाल ये खड़ा होता है कि जब जिंदा व्यक्ति आपके सामने है, तमाम डॉक्यूमेंटेशन वो आपको दे रहा है, तो आखिर जिंदा व्यक्ति को मृत घोषित किया कैसे गया उसमें?
जी बिल्कुल ही। एक तरह से देखा जाए तो अगर यहाँ हमारे जनप्रतिनिधि व स्थानीय जनप्रतिनिधियों के द्वारा अगर उस समय ही जांच की जाती, उस समय अगर हकीकत कुछ और बयान करता है, जहां पंचायत के प्रतिनिधि की तय करते हैं कि किसको सरकार की योजनाओं का लाभ मिलेगा। एक ऐसा ही मामला है जो निकल के आज सामने आया है, जहां 7 बुजुर्ग महिलाओं को प्रशासनिक दस्तावेज और कागजों में मृत घोषित कर दिया गया है, जिसका जिंदा होने का प्रशासन से गुहार लगाकर बताया जा रहा है कि साहब हम तो अभी जिंदा हैं। जी।
और यहाँ एक नहीं बल्कि 7 ऐसी बुजुर्ग महिलाएं हैं जिनके साथ में इस तरह की घटना सामने हुई है, जो आज भी प्रशासन से गुहार लगा रही हैं और उनका ये कहना है कि हमें अब जो है वो किसी भी योजना का लाभ नहीं मिल पा रहा है क्योंकि उनके पास में अब अपने जिंदा होने का सबूत वो नहीं दे पा रही हैं, जबकि तमाम कागजात उनके पास है।
जी
इस तरह की गड़बड़ियों से अगर देखा जाए राहुल, तो सिर्फ और सिर्फ ये बुजुर्ग महिला ही परेशान हो रही है।
जी बिल्कुल, एक तरह से देखा जाए तो इनको ही भारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। एक तरफ सरकार महत्वाकांक्षी योजनाएं बड़ी बड़ी तो लाती है, लेकिन कुछ जनप्रतिनिधियों के कारण अब तक इन्हें इस तमाम सुविधाओं का लाभ नहीं मिल पा रहा है और वो भी मृत घोषित करना, अगर नगरी पर यहाँ जनपद क्षेत्र की जो जनपद की जो कार्यालय है, जहाँ जनपद के जनप्रतिनिधि वहाँ कार्य कर रहे हैं, उनको अगर ये समस्या का अवगत वो लोग करा दिए होते तो अब तक इनका जो कलेक्ट्रेट मुंगेली जाने की जरूरत नहीं पड़ती, वो यही लोरमी नगर जनपद में ही मामला खत्म हो जाता। जी
बहुत बहुत राहुल हमारे साथ में जुड़े रही है। जब इस तमाम घटनाक्रम के बारे में आपने जिम्मेदार लोगों से बात की तो उनका क्या कहना था? पंचायत की तरफ से किस तरह की बातें सामने आई?
देखिए, इस मामले में हमने डिप्टी कलेक्टर रजनी भगत से बात की तो उनका कहना है कि जांच के बाद कार्रवाई की जाएगी। अब देखना होगा कि कब तक उचित जांच होकर उचित कार्रवाई होती है।
अगली खबर पर यानी कि उत्तर प्रदेश संतकबीरनगर से हमारे सहयोगी मिथिलेश धुरिया जुड़े हुए हैं, जरा उनसे भी बात करते हैं। मिथिलेश, उत्तर प्रदेश वैसे तो कई चीजों को लेकर हमेशा सवालों के घेरे में रहता है, लेकिन इस बार मामला कुछ और नया सामने आया है, जहां पर संतकबीरनगर में एक मृतक को और पेंशनधारी जो हैं उन्हें ही मनरेगा में मजदूर बता दिया गया है। सवाल ये उठता है कि जो व्यक्ति जिंदा ही नहीं है वो कैसे मनरेगा में काम कर सकता है और कैसे उसे मजदूरी मिल सकती है?
जी बिल्कुल, जिस तरह बता दें कि आपको ये पहली बार मामला सामने नहीं आया है कि मनरेगा योजना में सेंधमारी की जा रही हो, ऐसे मामले तमाम सामने आते रहे हैं, लेकिन जो अब इस बार मामला सामने आना है वो काफी चौंका देने वाला मामला है, क्योंकि इसमें एक मृतक व्यक्ति को मनरेगा मजदूर जिम्मेदारों ने बनाया, वहीं प्रधान ने अपने ही पुत्र को मनरेगा मजदूर बना दिया और जो बीमारी से ग्रसित है, लंबे समय से बीमारी की स्थिति से झेल रहे हैं, उनको भी मनरेगा मजदूर में जो है वहां मजदूर बनाया गया और उसमें बड़ी मात्रा में जो है मनरेगा योजना में सेंधमारी करने की योजना बनाई गई और इसमें कहीं ना कहीं अधिकारी, स्थानीय स्तर से अधिकारी संलिप्त होते हैं। ये पूरा मामला हैसर विकासखंड के डेबरी ग्राम पंचायत का है, जहां पर बड़ी संख्या में लोगों को जो है बीमारी से ग्रसित और जो एक व्यक्ति मृतक है उसको नाम से जो है मनरेगा योजना में कागजी फॉर्मेलिटी बनाई गई और फॉर्मेलिटी बनाकर उसमें पूरा भुगतान कराने के फिराक में, हालांकि पूरे मामले को लेकर एक भारतीय जनता पार्टी के IT cell के नेता जो है उन्होंने जिलाधिकारी से शिकायत करते हुए निष्पक्ष कार्रवाई की मांग की है। अब देखना यही होगा कि क्या कुछ अधिकारी इस पूरे मामले को संज्ञान लेते हैं, कहां तक कार्रवाई होता है। जी
मिथिलेश, यहाँ पर जो तमाम जिम्मेदार लोग हैं, अगर ग्राम प्रधान की बात कर ली जाए या फिर अन्य अधिकारियों की बात कर ली जाए तो सवाल ये खड़ा होता है कि वो छोटी छोटी भ्रष्टाचार से तो बाज नहीं आते हैं, गबन से वो बाज नहीं आते हैं। पहली चीज कि वो गांव का विकास नहीं करते हैं, और जब किसी तरह से गांव में प्रधानमंत्री की महत्वाकांक्षी योजनाओं को मूर्त रूप देने की बात आती है तो उसमें भी फर्जीवाड़ा करने से बाज नहीं आते हैं। प्रधानमंत्री सड़क योजना में बिना पीडब्ल्यूडी विभाग के एनओसी लिए फर्जी दस्तावेज तैयार किए, ये सबसे बड़ी गलती। उसके बाद दूसरी गलती ये यहाँ पर की गई है जहां पर मृतक और पेंशनधारियों को मनरेगा में मजदूर बता दिया गया है फर्जी तरीके से। तो क्या इन दोनों चीजों पे किसी तरह से कोई क्रॉस चेक नहीं किया जा रहा था?
जी बिल्कुल, जाहिर सी बात है कि देखिए, जो प्रधानमंत्री सड़क योजना के तहत सड़क बनाई गई थी उसमें गवर्नमेंट की एक नियम प्रणाली बनाई गई है कि जो 5 सालों के लिए जो ठेकेदार उस निर्माण कराता है वो उसका 5 सालों के लिए दायित्व जिम्मेदारी बनाई जाती है और वो 5 साल के रख रखाव की पूरी व्यवस्था उस ठेकेदार की होती है और उस पर बिना एनओसी लिए ग्राम प्रधान ने जो है मनरेगा योजना के तहत उस पर काम कराया, फिर भी जिम्मेदार पूरे मामले पर चुप रहे और उस पर कोई भी अधिकारी पूरे मामले पर ध्यान नहीं आकर्षित किया। और दूसरी बात वही ये है कि जब मृतक गाँव के ही व्यक्ति मृतक हो चुका है, उसको मनरेगा योजना में जो है उसके नाम से फर्जी किस तरह से जॉब कार्ड बनाया गया होगा, किस तरह खाते खोले गए होंगे, ये बड़ा सवाल है। लेकिन कहीं ना कहीं ये जांच का विषय जरूर है। लेकिन सबसे बड़ी अहम बात यह है कि जो अधिकारी है वो पूरे मामले पर ये लीपापोती करते रहते हैं कि मृतक के नाम से खाते खोले जाते हैं, मृतक के नाम से जो है जॉब कार्ड बनाए जाते हैं और बाकायदा उनको मनरेगा में मजदूरी भी कराई जाती है, जबकि वो व्यक्ति पहले ही मर चुका है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं ये मामला जो है जांच का विषय है। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि जांच होता रहेगा, कार्रवाई होती रहेगी। क्या इसी तरह मनरेगा योजना और सरकार की महत्वाकांक्षी योजनाओं में पलीता लगाए जाने का काम जिम्मेदारों के द्वारा किया जाता रहेगा या सिर्फ जांच करके ठोस कार्रवाई होगी? क्योंकि ये पहला मामला देवरी ग्राम पंचायत का नहीं है, इसके बाद पहले भी कई लाखों रुपए का घोटाले को लेकर मामला सामने आया था, उसमें ग्राम पंचायत अधिकारी और ग्राम प्रधान दोषी पाए गए थे। जांच के लिए कार्रवाई, जांच भी हुई थी, जांच में पुष्टि हुई थी, कार्रवाई की बात कही थी, लेकिन आज भी कार्रवाई सिर्फ कागजों तक ही सीमित रह गया। इसलिए जो भ्रष्टाचारी है उनका हौसला बुलंदियों पर रहता है और वो लगातार भ्रष्टाचार का खेल खेलते रहते हैं। जी
चलिए, हमारे साथ जुड़े रहिए मिथिलेश, हमारे सहयोगी राहुल छत्तीसगढ़ से हमारे साथ एक बार फिर जुड़े हुए, जरा उनसे बात करते हैं मुंगेली से। राहुल, बड़ी अजीब तस्वीर है मेरे सामने ये दोनों। एक तरफ जिंदा व्यक्ति अपने आप को जीवित घोषित करने के लिए दरबदर भटकने को मजबूर है और दूसरी तस्वीर है जहां पर मृतक को लाभ दिया जा रहा है सरकारी योजनाओं को, जीवित को लाभ नहीं मिल रहा लेकिन मृतक को जो है वो लाभ दिया जा रहा है। दो अलग अलग तस्वीरें हैं, बेहद दिलचस्प ये मामले हैं। और सवाल ये खड़ा होता है कि आखिर हमारे गांव के, हमारे जो सरकारी तंत्र हैं, या ये कहें कि जहां गांव के विकास के लिए ग्राम पंचायत होती हैं, सरपंच होते हैं, तमाम जिम्मेदार अधिकारी होते हैं, वो एक चूक करते हैं या ये कहें कि अपने फायदे के लिए उस तरह की चीजें करते हैं जहां जीवित को मृत और मृत को जीवित बता दिया जाता है और उसका पूरा खामियाजा अगर किसी को भुगतना पड़ता है तो वो उन लोगों को जो जीवित होते हैं लेकिन उन्हें कागजों में मृत दिखा दिया जाता है।
जी बिल्कुल, देखिए ये पूरा मामला जो है मुंगेली जिले के लोरमी विकासखंड अंतर्गत ग्राम पंचायत चेचानडी का है और जो बेहद संवेदनशील मामला है, जहां एक और जो पीड़ित 7 महिलाएं हैं, जिसमें 2-3 वृद्ध महिलाएं भी शामिल हैं, उनका कहना यह है कि हमें जिंदा रहने के बावजूद हमें मृत घोषित कर दिया गया है, जो कि एक बड़ा अपने आप में ही बड़ा मामला सामने आता है। और वही इस मामले की आखिर क्यों उन्हें मूलभूत सेवाओं से वंचित रखा गया और उन्हें सरकारी जो है फरमान मिलने से अभी तक चूका रहा और वंचित रहे, इस पूरे मामले में तो सरकार को जांच करानी चाहिए। जी
राहुल, सवाल ये भी तो खड़ा होता है, जब ये तमाम डॉक्यूमेंटेशन लेकर ये 7 बुजुर्ग महिलाएं जिम्मेदारों के पास पहुंच रही हैं, उनकी बात को कोई सुनने को तैयार नहीं है, जो कि वो व्यक्ति जीवित आपके सामने खड़ा हुआ है और वो ये कह भी रहा है कि हाँ मैं जीवित हूँ, मैं जिंदा हूँ, मुझे योजनाओं का लाभ मिलना चाहिए। क्या जवाब आ रहा है? सरपंच प्रतिनिधि की बात कर लूं या फिर मैं कलेक्टर की बात कर लूं?
जी जी देखिए, कहीं ना कहीं लोरमी जनपद के जनप्रतिनिधि या सरकारी तंत्र के कारण अगर इनकी समस्याओं का निराकरण नहीं हुआ है, तभी इन्होंने मुंगेली कलेक्ट्रेट जाके इस मामले को संज्ञान में लाया है और कहीं ना कहीं सरकारी तंत्र भी अछूता नजर आ रहा है। जी
इन महिलाओं ने ऐसे आपकी बात हुई थी, उनका क्या कहना था जब वो जिम्मेदारों के पास पहुंची तो उनका क्या रवैया सामने था या उनका क्या जवाब सामने आया था?
देखिए, मैं बता दूं आपको पूरा, इसमें क्या है कि जांच के बाद ही जैसे हमारी डिप्टी कलेक्टर मैडम है, उनका कहना है कि जांच के बाद आवेदन तो ले लिया गया है और उसमें
राहुल आपको रोकती हूँ, राहुल आपको रोकती, राहुल आपको रोकती हूँ। राहुल, हमारे साथ इस वक्त कांग्रेस नेता सागर सिंह बैस जुड़े हुए हैं, जरा उनसे बात करते हैं।
करेला नहीं डाला, दाल फ्राई रोटी सलाद।
सागर जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Newsworld में।
जी धन्यवाद
सागर जी, आखिर छत्तीसगढ़ में हो क्या रहा है? एक मृत को आप जीवित बताते हो, जीवित को मृत बताया जाता है। लोरमी की बात कर रहे हैं मुंगेली के, जहां पर एक नहीं बल्कि 7 बुजुर्ग महिला हैं जो अपने जीवित होने का सबूत पंचायत प्रतिनिधि को दे चुकी हैं, कलेक्टर के पास जा चुकी हैं, लेकिन उन्हें जीवित नहीं माना जा रहा है।
जी।
क्या गलती है इन बुजुर्ग की?
मैडम देखिए, मैडम ये जो सरपंच है, पूर्व सरपंच है ये जो इससे जिसके खिलाफ शिकायत हुई है, इनका ये जो है पिछला चुनाव भी इनके लिए इसलिए रद्द हुआ था क्योंकि ये अतिक्रमण करके 2 मंजिला इनके द्वारा मकान बनाया गया है जो बेजा कब्जा में, इस आधार पे इनका जो है इसको भी रद्द हुआ था इनका जो है नामांकन। तो ये शुरू से ही भ्रष्टाचारी प्रवृत्ति का था ही ये, और कई मामले चूंकि बीजेपी का शासन था उस समय ये लोग बीजेपी के पदाधिकारी हैं इसलिए हमेशा बचते आए हैं, लेकिन इस बार जो है बिल्कुल नहीं बचेंगे। मेरी बात हो गई है, एक हफ्ते के अंदर ये जांच होगी, उनके ऊपर कड़ी कार्रवाई होगी।
सर, लेकिन सवाल ये खड़ा होता है कि इस उम्र में जब बुजुर्गों को हर तरह से बचाने की कोशिश की जाती है।
जी
आप भी जानते हैं 2011 में इन्हें प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ मिलना था, लेकिन यहाँ पर पंचायत प्रतिनिधि ने लाभ मिल रहा है इसलिए नाम काट दीजिए।
क्या हुआ मैडम? जी जी सुने ना,
कहाँ का न्याय है सर?
सुनिए ना क्या हुआ। देखिए ये इससे पहले भी मैं इनके खिलाफ एक बार जो है जांच करवाया था। एक्चुअल में उस समय ये प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत ये जो है हर हितग्राहियों से पैसे की मांग किया था, पैसा लिया था 10,000 20,000 रुपए। इसके लिए इनके इसका जो है जांच के लिए लगा था। लेकिन बाद में क्या था, चूंकि सरपंच है, प्रभावशाली आदमी था, ये गांव की महिलाओं को जो शिकायत करी थी उनको प्रभाव में लेके उन पर दबाव डाल के मामले को वापस करवा लिया था। तो हम लोग इसके लगातार इनके पीछे जो है लगातार लगे हुए थे, लगातार हम लोग जो है इसके लिए प्रयास करते रहे। चूंकि अब बीजेपी का शासन था इसलिए हम लोग कुछ ज्यादा कुछ कर नहीं पाए, लेकिन इस बार मेरी बात हुई है ईमानदारी से, एक आध हफ्ते के अंदर जांच होगा और इसमें बिल्कुल कड़ी कार्रवाई होगी।
सर शासन की तो मैं खैर बात ही नहीं करूंगी आपसे, सरकार की, क्योंकि तमाम ऐसे मुद्दे हैं जहां पर बीजेपी हो या कांग्रेस हो, दोनों ही पार्टियां हो, लेकिन जब जनता को लाभ देने की बात आती है तो जमीनी स्तर पर सरकार जो है वो कोशिश करती है।
नहीं देखिए, इस मैटर को भी हम ही लोग उछाले हैं, इस मैटर को भी सामने हम ही लोग लाए हैं मैम, है ना?
सुनिए सर, मेरी बात तो सुनिए, सागर जी मेरी बात तो सुनिए। सरकार कोशिश करती है, सरकार योजनाएं लाती है, बनाती है, लेकिन जब धरातल पर लाने की बात आती है तब अधिकारी हो या फिर ग्राम पंचायत के सदस्य हो, सरपंच हो, सचिव हो, ये तमाम लोग उन योजनाओं को पलीता लगाते हैं।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल जी जी
या 7 बुजुर्ग महिलाओं को आवास नहीं मिला।
वो तो है ना, ये थोड़े से प्रशासनिक स्तर पे,
कई कई हमने ऐसी भी चीजें दिखाई हैं, कई तस्वीरें हमने ऐसी भी दिखाई हैं जहां पर प्रधानमंत्री आवास योजना के हितग्राहियों को मकान नहीं दिया है, बल्कि जिन्हें लाभ नहीं मिलना चाहिए, जो संपन्न है, उन लोगों को उनका लाभ दिया गया है।
हाँ हाँ जो
तो आखिर क्यों इतनी बड़ी चूक होती? क्या क्रॉस चेक करना जिम्मेदारी नहीं है किसी की?
नहीं बिल्कुल जवाबदारी है। ये प्रशासनिक स्तर पर शासन अपना काम करती है, लेकिन उसकी जब योजनाओं के क्रियान्वयन की बारी आती है तब उसमें चूक होती है मैम। हर ये बात बीजेपी कांग्रेस की नहीं है, आपका कहना बिल्कुल सही है, लेकिन सवाल ये है कि प्रशासनिक अधिकारियों पर लगाम लगाने के लिए क्या किया जाए, ये देखने वाली बात है। मुंगेली जिले में अभी तक जो है ये स्थिति
सर तो ऑडिट क्यों नहीं किया जाता है, निगरानी क्यों नहीं की जाती है, एक बार उसे क्रॉस चेक क्यों नहीं किया जाता है?
नहीं, निगरानी होती तभी तो ऐसे मामले सामने आते हैं मैम, नहीं तो कहाँ से सामने आता है। ये मामला हम ही लोग उठाए हैं, हम लोग ही इसको सामने लाए हैं। देखिए हम लोग लगातार सक्रिय हैं तभी ऐसे मामले सामने आ रहे हैं, और निश्चित मान के चलिए इसमें अब चूंकि मामला हम लोग सामने लाए हैं तो इसका निराकरण भी हमारे द्वारा बिल्कुल करवाया जाएगा।
चलिए, इन 7 बुजुर्ग महिलाओं को न्याय मिल पाएगा सर? आखिरी सवाल मेरा।
बिल्कुल 100% मिलेगा मैम, आप देख लीजिए एक हफ्ते के अंदर आपको, आप एक बार फीडबैक लेंगे इसका, एक हफ्ते के अंदर आपको इसमें कार्रवाई मिलेगी इसमें।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सागर जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, और साथ ही हमारे सहयोगी राहुल की को भी बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए, और साथ ही हमारे सहयोगी उत्तर प्रदेश इससे जुड़े थे मिथिलेश, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।
जी जी।
आखिर सवाल यही खड़ा होता है कि किस तरह का हमारा तंत्र हो चुका है जहां पर जीवित व्यक्ति को मृत घोषित करने में भी हमें जरा भी तकलीफ नहीं होती, हमारे हाथ नहीं हिचकिचाते हैं और जो मृत व्यक्ति होता है उसे हम रोजगार दे देते हैं। जहां जरूरत होती है वहां पर अपनी गैर जिम्मेदारी दिखाते हैं और जहां हमारा लाभ होता है वहां पर हम अपना मुनाफा देखते हैं और जीवित हो या मृत हो हम इस बात का ध्यान नहीं रखते हैं। सवाल यही खड़ा होता है कि इस तरह की गैर जिम्मेदाराना रवैया और व्यवहार रखने वाले जो दोषी हैं उन पर कार्यवाही कब की जाएगी। तो हल्ला बोल में आज के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, आप बने रहिए हमारे साथ।